नमस्कार एंड हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर योगेंद्र और आप देख रहे हैं आपका YouTube channel doctor Yogendra Bola and health tips. दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक important medicine tablet citicoline. Citicoline tablet के रूप में भी और इंजेक्शन के रूप में भी है और ब्रांड नेम है Megacholin. दोस्तों, सिटिकोलिन एक इंपॉर्टेंट ब्रेन केमिकल है जो हमारे शरीर में नेचुरली पाया जाता है और सिटिकोलिन आजकल टैबलेट और इंजेक्शन्स के रूप में भी अवेलेबल है। ये दोस्तों, ये दवा हमारे दिमाग पर यानी कि ब्रेन के रोगों पर काम करती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट केमिकल है और आज के समय बहुत इंपॉर्टेंट मेडिसिन के रूप में उपयोग में आता है। दोस्तों, जो टैबलेट सिटिकोलिन है ये यूएस के अंदर एक डाइटरी सप्लीमेंट की तरह आजकल ज़्यादातर इसको यूज़ करते हैं और शुरुआत के दिनों में जापान और यूरोप में ये एक प्रिस्क्रिप्शन दवा के रूप में उपयोग होता था, खासकर स्ट्रोक यानी कि जो लकवा के मरीज़ से जो जिनके अंदर मेमोरी कमज़ोर हो जाती थी, मेमोरी ब्रेन फंक्शंस कमज़ोर हो जाते थे, उसके अंदर सिटिकोलिन का उपयोग किया जाता था। तो दोस्तों, आज हम आपको tablet citicoline, injection citicoline के जो भी उपयोग हैं, साइड इफ़ेक्ट्स हैं, वो सारी जानकारी इस वीडियो में देंगे। दोस्तों, सिटिकोलिन के सबसे जो प्रमुख यूजेज हैं, जो इसके दवा की जो प्रमुख उपयोग होता है वो हम आपको बताते हैं। सिटिकोलिन का सबसे प्रमुख यूज़ होता है स्ट्रोक, लकवा, खासकर वो स्ट्रोक, वो लकवा जो embolic stroke होता है, यानी कि किसी क्लॉट की वजह से दिमाग के अंदर जब लकवा आ जाता है तब सिटिकोलिन इंजेक्शन या टैबलेट का जब उपयोग अगर तुरंत 12 और 24 विद इन 12 टू 14 आवर्स के अंदर उपयोग करते हैं तो उस पेशेंट की रिकवरी विद इन 3 मंथ्स होने की संभावना काफ़ी बढ़ जाती है। तो एक तो इसका उपयोग है स्ट्रोक के अंदर, दूसरा उपयोग है ब्रेन डैमेज, यानी किसी भी तरह का किसी रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट हो या ब्रेन डैमेज हो जाए, उस बीमारी के अंदर भी सिटिकोलिन का उपयोग करते हैं, क्योंकि ये जो ब्रेन की जो रिकवरी है, जो डैमेज प्रोसेस है, सेल्स का जो डैमेज है उसको ठीक करता है, हीलिंग प्रोसेस को इम्प्रूव करता है, ब्रेन फंक्शन को इम्प्रूव करता है। तो स्ट्रोक के बाद में ब्रेन डैमेज में भी इसका उपयोग करते हैं। थर्ड जो इम्पोर्टेंट बीमारी है वो alzheimer's, alzheimer's disease. Alzheimer's disease के अंदर जो थिंकिंग, पेशेंट की जो सोचने की क्षमता है, मेमोरी है, इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग है, ये सब डिस्टर्ब हो जाता है। तो सिटिकोलिन जो इंजेक्शन टैबलेट्स है इसका उपयोग alzeimers डिजीज़ में भी करते हैं, खासकर डिमेंशिया जो याददाश्त चली जाती है उसके अंदर। चौथी जो बीमारी है, इंपॉर्टेंट बीमारी है, वो पार्किंसन। पार्किंसन बीमारी के अंदर तो वैसे तो बहुत सारे लक्षण होते हैं, ट्रेमर्स होता है, चलने में दिक्कत होती है, स्टिफनेस आ जाता है, मगर पार्किंसन में भी दोस्तों दिमाग के अंदर जो डिमेंशिया हो जाता है, यानी कि ब्रेन फंक्शन डिक्रीज हो जाता है, थिंकिंग सोच नहीं समझ सकता पेशेंट, उसकी मेमोरी लॉस हो जाती है, छोटे मोटे डेली एक्टिविटीज़ वो सही तरीके से नहीं कर सकता, डेली एक्टिविटीज़ सही तरीके से निभा नहीं सकता, इसलिए पेशेंट की लाइफ काफ़ी डिस्टर्ब हो जाती है। उसके अंदर भी Dementia of Parkinson disease के अंदर भी इसका उपयोग होता है। तो एक तो लकवे में, स्ट्रोक में, ब्रेन डैमेज में, alzeimers डिजीज़ में और dementia of Parkinson disease, इन चार बीमारियों में सिटिकोलिन इंजेक्शंस और टैबलेट का उपयोग होता है। दोस्तों, जो इसके साइड इफ़ेक्ट्स हैं वो हम आपको बताते हैं। इसके चार इंपॉर्टेंट साइड इफ़ेक्ट्स आमतौर पर देखे जाते हैं। बेसिकली वैसे ये मेडिसिन सेफ है। जो इंपॉर्टेंट साइड इफ़ेक्ट देखा जाता है वो है इंक्रीज्ड हार्ट रेट। इनको हम बोलते हैं मेडिकल भाषा में अरिथमियाज। हार्ट रेट अचानक बढ़ जाती है, जो नॉर्मली 70 टू 80 पर मिनट होनी चाहिए वो डेढ़ सौ दो सौ हो जाती है। दूसरा है ब्लड प्रेशर डिक्रीज होना, बीपी कम हो जाना। तीसरा है स्टमक पेन, पेट में दर्द होना। और चौथा है नोजिया, वॉमिटिंग वगैरह, उल्टी उबाग जैसे होना। ये चार इंपॉर्टेंट साइड इफ़ेक्ट्स इस टैबलेट इंजेक्शन के साथ देखने मिलते हैं। अगर ये देखने मिले तो आप आपके डॉक्टर्स को ज़रूर बताइएगा। इसका डोसेज क्या है और ड्यूरेशन क्या है? दोस्तों, जो इसका डोसेज है वो लगभग पेशेंट की एज, सेक्स, वेट और बीमारी के हिसाब से डॉक्टर्स डिसाइड करेंगे। 500 mg tablet के रूप में आता है। इसको 1000 mg, 2000 mg, 3000 mg तक इसका डोसेज यूज़ में होते हैं और ड्यूरेशन थोड़ा लंबा होता है, इसको काफ़ी दिन तक देना पड़ सकता है, तीन महीने से लेके छः महीने तक, बारह महीने तक भी इसका ड्यूरेशन होता है, जो डॉक्टर्स डिसाइड करेंगे। दोस्तों, सिटिकोलिन ये जो दवा है ये काम कैसे करती है? सिटिकोलिन दो केमिकल्स हमारे ब्रेन के अंदर इंक्रीज करती है, एक है फॉस्फेटाइल डाइल कोलिन और दूसरा एसिटाइल कोलिन। इससे क्या होता है कि ब्रेन फंक्शन इंप्रूव होता है और दूसरा जो न्यूरोट्रांसमीटर्स है ब्रेन के अंदर, जो आपस में सेल के अंदर आपस में मैसेजेस भेजते हैं, उसका फंक्शन इंप्रूव होता है। तो इस तरह से ये दवा काम करती है सिटिकोलिन। अब दोस्तों, ये प्रिस्क्रिप्शन मेडिसिन है तो डॉक्टर्स के प्रिस्क्रिप्शन पर ही, पर ही आपको लेनी चाहिए और इसको अचानक आप बंद मत कीजिए कभी भी। इसका जो भी बंद करने का तरीका है वो डॉक्टर्स धीरे धीरे इसका डोज कम करेंगे और फिर इसको बंद करेंगे। जो फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस है उस बारे में आपको बताते हैं। ये जो दवाई है प्रेगनेंसी अगर और ब्रेस्ट फीडिंग अगर कर रहे हैं तो डॉक्टर को ज़रूर बताइएगा, क्योंकि इसका असर ब्रेस्ट फीडिंग में देखने मिलता है। तो ये थोड़ा सा सोच समझ के डॉक्टर्स उपयोग करेंगे। ड्राइविंग करते समय आप इसको यूज़ कर सकते हैं, सेफ़ है। अल्कोहल के साथ इसको हम मना करेंगे, ये इन बातों का ध्यान रखेंगे। अगर आपको कोई किडनी लीवर डिजीज़ है तो डॉक्टर को ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, ये मेडिसिन हैबिट फॉर्मिंग नहीं है, यानी कि इसकी आपको आदत नहीं पड़ेगी, तो आप इसकी चिंता मत कीजिए कि अचानक इसको बंद कर देंगे या डॉक्टर से बंद करेंगे तो आपको कोई साइड इफेक्ट होगा। तो it is not a habit forming medicine. Mainly ये काम करती है हमारे ब्रेन फंक्शन पे, ब्रेन के जो भी बीमारियां हैं, रोग है, उस पर काम करती है और इजीली अवेलेबल भी है, all throughout India, throughout world बहुत इजीली अवेलेबल है दोस्तों। तो दोस्तों, आज हमने आपको बताया tablet citicoline, injection citicoline के बारे में। आशा करते हैं ये वीडियो आपके उपयोगी होगा। आप हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि ऐसे वीडियोज़ हम आपको लाके और दे सकें। दोस्तों, stay healthy, stay fit, meet you next time with a new video. Until then, नमस्कार, JAIHIND.